Very very welcome to all साथियों, Exam Fighter No 1 पर आप सभी का हार्दिक स्वागत है। गुड न्यूज है, खुशखबरी आप सभी के लिए। जी हाँ, आप सभी के लिए Jharkhand Need Based Asst Professor Vacancy के रिगार्डिंग, जिसे आप गेस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी भी कह सकते हैं या कॉन्ट्रेक्चुअल असिस्टेंट प्रोफेसर वैकेंसी भी कह सकते हैं। और ये बिग ब्रेकिंग न्यूज ये है कि और एक यूनिवर्सिटी से इंटरव्यू की प्रक्रिया आरंभ। और इसके लिए आपको बताते चले, आप अगर नए हैं तो आपको बताते चलें कि झारखंड में कह सकते हैं कि गेस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर की वैकेंसी चल रही है, जहां पर ऑल ओवर इंडिया सबसे ज़्यादा सैलरी आपको मिलने वाली है। गेस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर की जहां भी रिक्रूटमेंट निकलती है, इतनी सैलरी कहीं पर नहीं है। सत्तावन हज़ार सात सौ आपको सैलरी यहाँ पर बनेगी। और ये तो सैलरी की बात रही, जब झारखंड में परमानेंट वैकेंसी निकलेगी उस समय आपको जितने भी यहाँ घंटे आधारित टीचर हैं, गेस्ट असिस्टेंट प्रोफेसर हैं, उनको पाँच पॉइंट्स मिलने वाला है एक्स्ट्रा, पाँच पॉइंट आपको एक्स्ट्रा मिलने वाला है। इसके अलावे फोर पॉइंट आपको एक्सपीरियंस में मिले, यानी नौ पॉइंट आप आगे बढ़ जाएंगे। तो दूसरे से काफ़ी ज़्यादा आप आगे बढ़ जाएंगे, यानी नौ पॉइंट आपको एडवांटेज मिलेगा। प्लस सैलरी भी सबसे ज़्यादा तो है ही ऑल ओवर इंडिया में, तो आपके लिए गोल्डन अपॉर्चुनिटी है। और जिस जो इंटरव्यू है इसके आप अच्छा से प्रिपरेशन करें, इसकी समुचित गाइडलाइन इस चैनल के माध्यम से आपको मिल जाएगी। ठीक है, सब्जेक्ट वाइज किस प्रकार आपको क्या-क्या करके जाना है इस पर भी वीडियो बनेगी। तो फिलहाल अपडेट्स यही कि और एक यूनिवर्सिटी से इंटरव्यू की प्रक्रिया आरंभ हो चुकी है। चलिए वो इंटरव्यू की प्रक्रिया किस यूनिवर्सिटी से आरंभ हो रही है आप देख लें। यह है देखिए आपका सिद्धू कान्हू मुर्मू विश्वविद्यालय दुमका झारखंड, एस के एम यू जिसको बोलते हैं शॉर्ट में, सिद्धू कान्हू मुर्मू यूनिवर्सिटी दुमका एस के एम यू से इंटरव्यू की प्रक्रिया आरंभ। और यहाँ पर आप देख लें कि इसके पहले ही यहाँ पर जो पी एच डी धारी अभ्यर्थी हैं एस के एम यू में, उन्होंने क्या कहता है, ये जो नियम के विरुद्ध बहाली हो रही है उसको लेकर उन्होंने हाईकोर्ट जाने का मन बनाया और वो हाईकोर्ट जाने वाले हैं। तो ये इन सभी चीज़ों को कह सकते हैं दरकिनार करते हुए यूनिवर्सिटी एस के एम यू के जो भी वी सी हैं या उनके जो भी अधिकारीगण हैं, उनका कहना है कि हम लोग सरकार के नियम, सरकार ने जो नियम बनाया है दो हज़ार तेईस में, और आप जान रहे हैं कि शिक्षा जो है समवर्ती सूची का विषय है, तो उसमें राज्य सरकारें आवश्यक परिवर्तन कर सकती है। तो इनका कहना है कि राज्य सरकार ने आवश्यक परिवर्तन किया है। और यूजीसी रेगुलेशन दो हज़ार अठारह के की जो बात कर रही है अभ्यर्थी, तो दो हज़ार अठारह में कुछ मॉडिफाई करके, कुछ चेंजेज करके झारखंड के अनुकूल जो हो उसको दो हज़ार तेईस में सरकार ने नियुक्ति नियमावली बनाई है, उसी के अकॉर्डिंग ये बहाली हो रही है। कहीं भी किसी भी तरीके से गलत नहीं है, वो पूरी तरह कॉन्फिडेंट है हंड्रेड परसेंट। उनको ये, ये भी कहना है कि ये जो है निराधार इनका कोर्ट में जाना कोई भी औचित्य नहीं बनता है, क्योंकि हम लोग अपने नियम से नहीं कर रहे हैं, बल्कि सरकार जो झारखंड का उच्च शिक्षा एवं तकनीकी शिक्षा विभाग है उसके द्वारा बनाए गए रेगुलेशन के अकॉर्डिंग हम लोग बहाली कर रहे हैं, इसीलिए कहीं कोई बाधा नहीं होगी, इसलिए हम लोग इंटरव्यू स्टार्ट कर रहे हैं। तो जिस प्रकार मैंने खुद ही विजिट किया है और आपको बताते चलें कि इंटरव्यू की जो प्रक्रिया है यहाँ पर उसके बारे में जिस प्रकार बातें हुई कि यहाँ पर 15 मई से, आपका 15 मई से ये मैं अभी लेटेस्ट जारी नहीं हुआ, लेकिन मैं खुद ही विजिट किया हूँ और मेरा खुद का जो इंटरेक्शन हुआ अधिकारियों से, कह सकते हैं कि बड़े अधिकारियों से, नाम मैं नहीं लूँगा, उनके द्वारा ये पू-, पूरी तरह हंड्रेड परसेंट आप एश्योर रहें। मैं जो आपको जानकारी दे रही हूँ इसका हंड्रेड परसेंट आप एश्योर रहें कि ये जानकारी बिल्कुल हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक है, ऑफिशियल है, बस है कि अनऑफिशियल तरीके से मिल रही है आपको, अभी लेटेस्ट इशू नहीं हुआ है, लेकिन पंद्रह मई से आपका इंटरव्यू आरंभ हो रहा है। और ये भी बताते चलें, पहले साइंस वाले पेपर का होगा, तो साइंस वाले जो बच्चे हैं, स्टूडेंट्स हैं, वो आप प्रिपेयर करके रखें अपने आप को, साइंस वाले पेपर का पहले होना है। और बताते चलें कि किस प्रकार इंटरव्यू में बुलाया जाएगा, ये भी मैं आपको क्लियर कर दूं। सारी चीज़ें बात हुई, जिस प्रकार अभी 6 मई तक आपको पता होगा कि आप अगर रेगुलर व्यूअर आपको पता होगा 6 मई 2024 यानी दो दिन पहले तक ही इसका लास्ट जो, अ, क्लेम करने का डेट था वो ख़त्म हो गया है। अब फाइनल यहाँ पर मेरिट बन रहा है और मेरिट पूरे दिन रात वहाँ पे काम हो रहा है, लोग वहाँ काम कर रहे हैं, है ना। और इसमें आपके का सब्जेक्ट में पाँच गुना जितनी सीटें हैं, मान लीजिए कि आपका कोई भी एक पेपर है, किसी का भी एग्जांपल ले लीजिए, मान लीजिए आपका कोई भी एक पेपर है, एक कोई सब्जेक्ट है, इसमें अगर दस सीट है, इसमें दस सीट है, तो अभी इसको प-, फाइव से मल्टीप्लाई कीजिए आप, यानी फिफ्टी, फिफ्टी लोगों को बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए। तो सबसे पहले क्या होगा, डीवी होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा। सबसे पहले जो पंद्रह मई का डेट रखा गया इंटरव्यू का, तो आपका सबसे पहले डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होना है। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के बाद आपका फिर से जो दस सीट है इसका तीन गुना कीजिए, थ्री से मल्टीप्लाई कीजिए तीस, फिर ये तीस लोगों को फाइनल इंटरव्यू के लिए शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। तो फाइनल फिर तीन लोगों के लिए इंटरव्यू शॉर्टलिस्ट किया जाएगा। ये पूरा पैटर्न वैसा ही है जैसा कि जेपीएससी परमानेंट वैकेंसी में करती है। सारी क्राइटेरिया को फुलफिल करके ये भर्ती कराई जा रही है, इसलिए कहीं कोई दिक्कत फिलहाल नहीं है। फिर जो भी है, आ, अगर कुछ अभ्यर्थी हाईकोर्ट भी जाते हैं तो उनका भी वेलकम है, उनको अपने कर सेटिस्फैक्शन होना चाहिए, उनके साथ भी सहानुभूति है, उन्हें अगर लाभ मिलता है तो किसी को कोई आपत्ति नहीं होनी चाहिए। लेकिन फिलहाल यही अपडेट्स है कि आपका पंद्रह मई से सिद्धो कान्हू मुर्मू यूनिवर्सिटी दुमका झारखंड में इंटरव्यू की प्रक्रिया आरंभ हो रही है। तो आपके लिए जानकारी के लिए ये वीडियो और मैं एडवांस में आप सभी को दे रहा हूँ, लेकिन हंड्रेड परसेंट आप बिलीव कीजिए ये हंड्रेड परसेंट ऑथेंटिक न्यूज़ है। तो आप अपने स्तर से प्रिपरेशन करें। मैं अब बताते चलूँ आपको क्या-क्या कर लेना है। सभी जो आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, सबसे पहले मैं डीवी की बात करूँ, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में आपको क्या-क्या कर लेना है। तो सबसे पहले आप अपना ऑनलाइन जो आपने आवेदन किया है उसको देखें, स्टडी करें, उसमें आपने क्या-क्या डॉक्यूमेंट लगाया है, वो सभी डॉक्यूमेंट है ना, वो सभी डॉक्यूमेंट की ओरिजिनल प्रति, ओरिजिनल प्रति और एक जीरोक्स है ना, ओरिजिनल तो आपका रहेगा ही, इसके साथ ही एक जीरोक्स अपने साथ रख लें, सब में सेल्फ अटेस्टेड कर लें और लेकर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन में जाएं। उसके अलावा एक्स्ट्रा भी अगर आपके पास कुछ है तो वो भले ही आपको वहाँ पर पॉइंट्स में नहीं मिलेगा लाभ, लेकिन आप लेकर जाएं, है ना, दिखाने का मौका मिलेगा तो वेरिफिकेशन में नहीं, लेकिन जब इंटरव्यू आपका होगा तो इंटरव्यू के समय भी आप उसे अपने जो कर सकते हैं आपके बोर्ड में जो रहेंगे आप ऐसा कर सकते हैं, इस प्रकार किसी सवाल के जवाब को देते देते यहाँ तक कनेक्ट कर दें कि आपको वो दिखाने का मौका मिल जाए और वो बोले ठीक है दिखाइए, तो आप वो दिखा सकते हैं, चाहे वो आपका पेपर प्रेजेंटेशन हो, बेस्ट पेपर अवार्ड हो, जो आपने अभी हाल ही में कहीं अचीव किया है या अभी हाल ही में कोई आपका रिजल्ट आया है तो अचीवमेंट है तो उसको भी लेकर चलें। ये डॉक्यूमेंट से रिगार्डिंग बात रही। इंटरव्यू में जैसा मैंने पहले कहा कि आपको तीन चीज़ों पर ध्यान देना है, तीन चीज़ों पर ध्यान देना है, किस पर किस पर ध्यान देना है, तीन चीज़ें। अगर आपने पीएचडी की है तो पीएचडी पीएचडी का जो थीसिस है उसको अच्छे से कर लें, उसमें इस थीसिस के टॉपिक को आपने क्यों चुना है ना, आपको इससे क्या और क्या ऑब्जेक्टिव थे आपके, और इसके इसका हाइपोथेसिस क्या था आपका, क्या हाइपोथेसिस था, और आप समाज को इससे क्या देना चाहते हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे पीएचडी थीसिस से। आपके चैप्टर्स के नेम आपको याद होना चाहिए। बिब्लियोग्राफी में जो आपका रहता है तो कम से कम दस आप बुक्स के नाम याद रखें, जो भी आपके रिसोर्सेस हैं उसके नाम उसके नाम को याद रखें। इसके बाद आपसे प्राइमरी सोर्सेज, सेकेंडरी सोर्सेज वगैरह कुछ रिसर्च से प्रश्न आ सकते हैं पीएचडी में, उसको आप कर लें। दूसरा, अगर आपने आर्टिकल सबमिट किया है तो सभी आर्टिकल को फिर से एक बार देख लें, सभी आर्टिकल की और की कह सकते हैं कि आपका जो रिजल्ट है, कंक्लूजन है, उस कंक्लूजन को अच्छे से करें। आप नया क्या दे रहे हैं, है ना, थीसिस में आपका नया क्या है ये आपको बताना है। अगर आपने पीएचडी नहीं किया है, आपके पास रिसर्च पेपर भी नहीं है, तो आपको सिंपल सा पूछा जाएगा पीजी में आपका फाइनल ये जो पीजी आपने किया है तो आपका स्पेशल पेपर क्या था, और स्पेशल पेपर से आपसे प्रश्न पूछा जाएगा। तो ये सारे प्रश्न आपको करना है। इसके साथ ही आपको झारखंड जीके भी कर लेना है और अपना पेपर का तो तैयारी आपको करना ही है। और झारखंड के आसपास के क्षेत्रों को जिस जहाँ से आप बिलोंग करते हैं वहाँ के आसपास के क्षेत्रों के बारे में और कुछ स्टडी आप ज़रूर से ज़रूर करके आएँ। तो फ़िलहाल अभी इतना ही, और जैसे ही इंटरव्यू की प्रक्रिया आरंभ होती है सब्जेक्ट वाइज में और भी वीडियो बनाऊंगा, आप सभी को विशेष जानकारी दूंगा क्या क्या आपको कर लेना है। तो आज के लिए इतना ही साथियों, मिलते हैं कल एक नए वीडियो में। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter number. अगर चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल बटन को क्लिक कर लें, क्योंकि ये चैनल हायर एजुकेशन को डेडिकेट चैनल है और हायर एजुकेशन से जुड़ी हर छोटी बड़ी अपडेट्स यहाँ पे आपको मिलती रहती है। Thank you, thank you very very much for watching this video and connecting with Exam Fighter number one.